नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं live cities. इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि Begusarai हत्याकांड में बदमाशों की तस्वीर जो है वो जारी कर दी गई है और सबसे पहले आप अपने स्क्रीन पर ये तस्वीर देखिए। जी हाँ, आपको भी ये तस्वीर देखना बेहद जरूरी है क्योंकि सरकार ने कुछ ऐसा ऐलान कर दिया है जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। आपको बता दें कि DIG ने साफ-साफ कह दिया है कि जिन बदमाशों की तस्वीर जारी की गई है उसके बारे में अगर कोई भी व्यक्ति सूचना देता है, उसके बारे में अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह की जानकारी देता है तो उसे बड़ा इनाम दिया जाएगा। इनाम क्या है ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि Begusarai हत्याकांड की अगर बात की जाए तो पहले ये खबरें आई थी कि दो लोग एक बाइक पर सवार होकर नौ लोगों पर गोली चलाते हैं, एक के बाद एक नौ लोगों की हत्या करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, बाकी सभी सुरक्षित बच जाते हैं। लेकिन अब इस मामले में बड़ा अपडेट आया है। आपको बता दें कि वो दो नहीं बल्कि चार लोग थे, दो बाइक पर चार लोग सवार थे और 30 किलोमीटर तक वो बाइक से राउंड मतलब घूमते हैं और घूम घूम कर नौ लोगों पर गोलियां चलाते हैं, जिसमें एक की जान चली जाती है। लेकिन अब इन बाइक सवार, दो बाइक सवार चारों लोगों की तस्वीर जारी कर दी गई है और DIG ने साफ कहा है कि जो भी लोग इन बदमाशों का पता बताएगा, जो भी लोग इन बदमाशों के बारे में जानकारी देगा, उसे पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। जी हाँ, अगर आपको भी ये बदमाश दिखते हैं, ये वो बदमाश है जिनकी वजह से बिहार आज बदनाम हो रहा है, तो बिहार को बदनाम करने वाले अगर ये बदमाश आपको भी दिखते हैं और आप अगर पुलिस को सूचना देते हैं तो आपको भी पचास हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। DIG ने साफ-साफ ये घोषणा कर दिया है कि जो भी बदमाशों की पहचान बताएगा उसे पचास हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। पुलिस के मुताबिक अपराधियों की जानकारी देने वाले की जो पहचान है वो गुप्त रखी जाएगी, यानी कि अगर आप इन अपराधियों के बारे में बताते हैं तो आपकी जानकारी सभी से छुपाई जाएगी, यानी कि डरने की बात नहीं है कि अगर मैं अपराधियों के बारे में बताऊंगा तो फिर मेरे साथ क्या होगा, तो इसकी चिंता अब नहीं है क्योंकि पुलिस के मुताबिक उसकी जो जानकारी है वो पूरी तरीके से गुप्त रखी जाएगी। आपको बता दें कि Begusarai हत्याकांड में अभी तक पांच लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है, उनसे पूछताछ की जा रही है और लगातार ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार ये हुआ कैसे है। साथ ही साथ आपको बता दें कि अलग-अलग जांच कमेटी भी बैठाई गई है और ये भी आपको बता दें कि बस Begusarai ही नहीं बल्कि आसपास के जिले को भी सील कर दिया गया है, पूरी तरीके से नाकेबंदी है और जो वहाँ के एसपी है begusarai के, वो तत्पर है, वो पूरी तरीके से इस पूरे मामले की छानबीन कर रहे हैं। कल हमने आपको ये भी खबरें दिखाई कि गश्ती में लापरवाही को लेकर सात पुलिसकर्मी को एसपी के द्वारा सस्पेंड भी कर दिया गया था। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि आज क्या कुछ होता है इस मामले से जुड़ा, आज क्या अपडेट आता है। आप देख रहे हैं Live Cities, हमारे साथ बने रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, Facebook पेज को लाइक करना ना भूले। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।